Hello my dear students, my dear students, कुछ दिनों से आपका ऑब्जेक्टिव क्लास लगातार रुक रुक के चल रहा था क्योंकि मुझे समय नहीं मिल पा रहा था my dear. हालांकि अभी भी कुछ वही सा ही सिचुएशन अभी भी चल रहा है, पर फिर भी मैं आज से लगातार कोशिश करूंगा कि आपकी ऑब्जेक्टिव की जो क्लास है जो शाम को 7 बजे आती है ये आज से कंटिन्यू चलनी वापस से शुरू हो जाए, ताकि जो बचे हुए कुछ चैप्टर्स आपके हैं उस सभी के सारे VVI questions objective मैं आपको करा दूं, ताकि 35 में 35 OBJECTIVE QUESTION आप करके आए एग्जाम के अंदर my dear. बिना किसी तरीके शुरू करते हैं आज का क्लास। चलिए पहले देखेंगे, हमने MAGNETIC EFFECT OF CURRENT तक आपका सब कुछ करा दिया है। आज से शुरू कर रहे हैं electromagnetic induction, EMI, electromagnetic induction का आज हम लोग एक क्लास करेंगे ऑब्जेक्टिव का, और हो सकता है कि जो नेक्स्ट क्लास हो वो भी आपका ईएमआई का हो, और फिर जो आगे के दो क्लासेस होंगी वो आपके अल्टरनेटिंग करंट की होगी, यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन और अल्टरनेटिंग करंट। ये दो चैप्टर जो हैं हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग एक ही यूनिट है, और इनमें हम लोग चार ऑब्जेक्टिव क्लासेस करेंगे। 7-8 क्वेश्चन या 6-7 क्वेश्चन हर रोज करते हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। हमें 500 क्वेश्चन नहीं करना है, 500 में 35 लाना नहीं है यार, हमें ओवरऑल 200 क्वेश्चंस के अंदर या 150 क्वेश्चन हम मैं करवाऊंगा आपको ज़्यादा से ज़्यादा, और उसमें से ही आपके सारे क्वेश्चन आएंगे एग्जाम के अंदर my dear. चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन को बढ़ते हैं। SI unit of magnetic flux, चुंबकीय फ्लक्स का आपसे क्या पूछा जा रहा है? एसआई मात्रक पूछा जा रहा है। आप, मुझे आशा है कि अगर आप लगातार मॉर्निंग की वीडियो देख रहे हैं तो किसी भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाली है my dear. Magnetic flux, चुंबकीय फ्लक्स का एसआई यूनिट क्या होता है हर किसी को पता है, क्या होता है my dear, ना ही टेस्ला। अब देखेंगे टेस्ला किसका यूनिट होता है, बोला सर चुंबकीय क्षेत्र का, मैग्नेटिक फील्ड का एसआई यूनिट कौन होता है, टेस्ला होता है। हमसे क्या पूछ रहा है, चुंबकीय फ्लक्स का। आगे चलेंगे हेनरी, हेनरी को थोड़ा रोक के रखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। वाट जो है, वाट आपका वह क्या होता है, पावर का, शक्ति का मात्रक होता है। और जो वेबर है, वेबर my dear, ये किसका मात्रक है, चुंबकीय फ्लक्स का। चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक क्या है, एसआई यूनिट क्या होता है my dear, weber होता है। याद रखेंगे वेबर किसका यूनिट होता है, चुंबकीय फ्लक्स का यूनिट होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एसआई यूनिट किसका पूछ रहा है, इंडक्टेंस का, प्रेरकत्व का। अब सुन लीजिए मेरी बात, चाहे क्वेश्चन में आपसे सेल्फ इंडक्टेंस पूछा जाए, चाहे म्यूचुअल इंडक्टेंस पूछा जाए, चाहे स्वप्रेरकत्व, चाहे अन्योन्य प्रेरकत्व, म्यूचुअल इंडक्टेंस चाहे सेल्फ इंडक्टेंस, उससे हमको मतलब नहीं है, हमें इंडक्टेंस से मतलब है। अगर इंडक्टेंस लिखा हुआ मिल जाए तुरंत हम इसका आंसर टिक करेंगे। क्या इसका ऐसा यूनिट होता है my dear, क्या हेनरी। मैंने अभी बोला आपको कि थोड़ा इसको रोकते हैं, यहां पे आते हैं, क्योंकि इसका ऐसा यूनिट क्या होता है, हेनरी होता है। क्या होता है, हेनरी। इंडक्टेंस का एसआई मात्रक हेनरी होता है। चुंबकीय फ्लक्स का एसआई यूनिट वेबर होता है। चुंबकीय फील्ड का, चुंबकीय क्षेत्र का क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड का टेस्ला होता है SI unit my dear. Coulomb सबको पता है, कुलम्ब किसका होता है, बोला सर चार्ज का एसआई यूनिट होता है, चार्ज का। वोल्ट किसका होता है, पोटेंशियल का एसआई यूनिट। विभव का, विभवांतर का, वोल्टेज का, सबका एसआई यूनिट कौन होता है, वोल्ट होता है। और ओम रेजिस्टेंस का या इंपेडेंस का, इंपेडेंस प्रतिबाधा या प्रतिरोध का एसआई यूनिट क्या होता है, ओम होता है। माय डियर आगे बढ़ते हैं, थर्ड नंबर क्वेश्चन। ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में माय डियर बहुत बार पूछे जा चुके हैं, तो सभी के सभी काफी VVI क्वेश्चन है, वापस से एग्जाम में आ सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Lenz law, Lenz law follow which laws of conservation. जो लेंज का सिद्धांत होता है वो किस संरक्षण सिद्धांत का पालन करता है। जो लेंज लॉ है, लेंज लॉ क्या कहता है, फिर से समझ लेंगे कि लेंज ने आखिर बोला क्या है। देखिए एक, एक देखिए ये कोई हिस्ट्री का क्वेश्चन नहीं चल रहा है, मैं हर रोज बोलता हूँ माय डियर कि आपको मैंने इसका आंसर ये होता है, इसका आंसर ये, तो आगे बढ़ते जाऊं और एक दिन में 50 क्वेश्चन करवा दूं, ऐसा करके हमें रटा नहीं मारना है। हमें फिजिक्स है, हमको हर टॉपिक को समझना है, हर यहाँ तक कि हर ऑप्शंस को भी समझना है माय डियर। आ रहा है बात समझ में? तो लेंज लॉ, लेंज लॉ ने कहा था कि ईएमएफ, जो फैराडे ने बातें कह दी थी, फैराडे ने कहा था कि जब भी किसी कॉइल के मैग्नेटिक फ्लक्स में, चुंबकीय फ्लक्स में हम लोग बदलाव करते हैं तब उसमें ईएमएफ विद्युतवाहक बल उत्पन्न हो जाता है। जब भी कोई किसी कॉइल का चुंबकीय फ्लक्स, ये चुंबकीय फ्लक्स बदलेगा, चेंज होगा, कॉइल का चुंबकीय फ्लक्स बदलेगा तो उस कॉइल में ईएमएफ यानी कि विद्युतवाहक बल यानी कि वोल्टेज उत्पन्न हो जाता है माय डियर, और उस वोल्टेज की वजह से, उस ईएमएफ की वजह से करंट आ जाता है उसके अंदर। ये फैराडे ने कहा था। तो लेंज आए और लेंज ने कहा कि जो विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो रहा है, जो ईएमएफ, जो वोल्टेज उत्पन्न हो रहा है उस कॉइल में, वो अपोज करेगा, विरोध करेगा जिस वजह से वो उत्पन्न हुआ है। तो बोला किस वजह से उत्पन्न हुआ था? चुंबकीय फ्लक्स, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हुआ था। मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तभी विद्युत वाहक बल वोल्टेज आएगा। अब लेंज कहते हैं कि जो वोल्टेज आया, जो ईएमएफ आया, वो अपनी जिस कारण से उत्पन्न हुआ, बोला किसकी वजह से उत्पन्न हुआ? चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन का, इसी का विरोध करता है माय डियर। अपोजिशन की बात करते हैं, विरोधाभास की बात करते हैं, कौन? लेंज। तो किसके लिए बात करते हैं? विद्युत वाहक बल के लिए, वोल्टेज के लिए। और मैंने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स जब आपको पढ़ाया था तब विद्युत वाहक बल के बारे में, पोटेंशियल विभव के बारे में बहुत शानदार तरीके से बताया था कि किस तरीके से ये लोग एनर्जी के साथ इनका संबंध है। इसीलिए हमारा विद्युत वाहक बल किसके साथ संबंध रखता है? ऊर्जा के साथ संबंध रखता है। किसके साथ? एनर्जी के साथ। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? एनर्जी। ऊर्जा क्या रहेगा यहाँ पे? संरक्षित रहता है माय डियर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे माय डियर, चलते हैं।
बढ़ते हैं my dear हम लोग अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन अगेन शानदार और कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। क्या कहता है कि the working principle of generator is based upon. आपसे पूछा जा रहा है कि जनरेटर जो होता है वो किस सिद्धांत पर कार्य करता है, उसकी जो क्रिया विधि होती है वो किस सिद्धांत पर कार्य करती है। तो सुन लीजिए my dear, चाहे जनरेटर लिखा हो, सुन लीजिए यही क्वेश्चन अगर जनरेटर के जगह पे आपको ट्रांसफार्मर लिखा होता तब भी हमारा आंसर वही होगा। अगर जनरेटर और ट्रांसफार्मर न लिख करके डायनेमो लिखा हुआ मिले तो डायनेमो में भी हमारा आंसर क्या होगा, सेम होगा। यानी कि आपको याद रखना है कि जनरेटर हो चाहे ट्रांसफार्मर हो चाहे डायनेमो हो, इनमें से कोई भी हो, सब किस प्रिंसिपल पे काम करते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, और उनमें से भी म्यूचुअल इंडक्शन के ऊपर, अन्योन्य प्रेरण के ऊपर ये लोग काम करते हैं my dear. तो बोला सर एक्चुअली में ये लोग काम करते हैं किस पर, अन्योन्य प्रेरण, म्यूचुअल इंडक्शन पे। लेकिन म्यूचुअल इंडक्शन ऑप्शन में जल्दी होता नहीं है, तो बोला म्यूचुअल इंडक्शन किसका टाइप है, बोला सर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का टाइप है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण। किसका है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। दो तरह का, एक सेल्फ इंडक्शन होता है और एक म्यूचुअल इंडक्शन होता है, एक स्वप्रेरण एक अन्योन्य प्रेरण। तो अन्योन्य प्रेरण के ऊपर काम करते हैं जनरेटर, डायनेमो और आपके जनरेटर और डायनेमो और ट्रांसफार्मर my dear. तो तीनों में से कोई भी आंसर होगा, यहाँ पे लिखा हुआ जनरेटर लिखा हो चाहे डायनेमो लिखा हो चाहे आपका ट्रांसफार्मर लिखा हो, हमारा आंसर क्या होगा my dear, answer होगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। या अगर ये ना लिखा हुआ मिलेगा तो म्यूचुअल इंडक्शन लिखा हुआ मिलेगा। क्या मिलेगा, म्यूचुअल इंडक्शन, अन्योन्य प्रेरण। तो वो हमारा आंसर हो जाएगा। अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हमारे कि ये जो चार क्वेश्चन मैंने आपको कराया, ये चार बेसिक फंडामेंटल क्वेश्चन है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन से। यही चार क्वेश्चन बार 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 इस वाले चैप्टर से रिपीट होते हैं थ्योरेटिकल में। बाकी के जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन है वो आपको अल्टरनेटिंग करंट से आता है, लेकिन अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की अगर बात करें विद्युत चुंबकीय प्रेरण से, तो जो चार ऑब्जेक्टिव मैंने आपको कराया यही क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं। इसका मतलब यही से क्वेश्चन आने की वापस से संभावनाएं हम लोग कह सकते हैं कि हैं my dear. आगे बढ़ते हैं, कुछ न्यूमेरिकल कर लेते हैं। न्यूमेरिकल में अगला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है न्यूमेरिकल के अकॉर्डिंग क्या कहता है कि if resistance of coil is 10 ohm, कहता है कि किसी कॉइल का प्रतिरोध का मान 10 ओम है और कहता है कि जो मैग्नेटिक फ्लक्स है, जो चुंबकीय फ्लक्स है, उसका मान इतना है और आपको पता करना है करंट की वैल्यू कब, जब समय हमें है 0.25 सेकंड में दिया। तो नीचे में स्पेस नहीं है, ऊपर वाला क्वेश्चन मैं मिटा दूंगा। अगर किसी को बाय the way note करना हो तो कर सकता है, अदरवाइज जब भी चैप्टर खत्म होता है मैं आपको उसके 3-4 दिन के बाद उसका पीडीएफ अवेलेबल करा देता हूं, जो कि हैंड रिटन होता है my dear. ठीक है, मैं ऊपर वाला क्वेश्चन मिटा देता हूं, आप लोग समझ गए होंगे, क्योंकि इस नीचे वाले क्वेश्चन का सॉल्यूशन हमें करना है।
देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि रेजिस्टेंस दिया हुआ है। सबसे पहले बात समझिए, आपको रेजिस्टेंस दिया हुआ है कितना, बोला सर टेन ओम। और क्या दे रखा है हमें, दे रखा है चुंबकीय फ्लक्स, मैग्नेटिक फ्लक्स दे रखा है, फाई का वैल्यू दे रखा है कितना, सिक्स टी स्क्वायर माइनस का फाइव टी और प्लस का वन, ये दे रखा है। और हमसे पूछ रहा है क्या, करंट की वैल्यू, धारा का मान बताना है। बोला किस पर, जब समय one point two point point two five second हो। ठीक है, तो हमें बताना है फ्लक्स का, मतलब फ्लक्स हमें दे रखा है इतना और हमें बतानी है क्या, करंट, करंट की वैल्यू बतानी है। माय डियर, बहुत सिंपल बात है कि अगर आप करंट निकालना चाहते हैं तो सर हमको पता है कि current is equal to Ohm's law से V बाई आर होता है। करंट लॉ से I बराबर V बटा R, ओम्स लॉ से I is equal to क्या होता है, V बटा R, वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस। और वोल्टेज के जगह पे हम लोग यहाँ पे विद्युत वाहक बल ईएमएफ की बात करते हैं, तो क्या हो जाएगा, यही वोल्टेज है, यही विद्युत वाहक बल है हमारा, तो I is equal to V बटा आर। तो बोला आर तो दिया हुआ है, लेकिन आई निकालने के लिए विद्युत वाहक बल ई नहीं पता है हमको, बोला निकालिए। बोला कहाँ से निकालेंगे, हम जानते हैं कहाँ से, फैराडे के नियम से। किससे माय डियर, फैराडे के नियम से, कि ई बराबर सर होता है डी फाई बटा डी टी माइनस का D phi by D T. क्या होता है, फैराडे के नियम से विद्युत वाहक बल यानी कि वोल्टेज की बात अगर कर लें तो कितना होता है, माइनस का D phi by D T होता है। तो माइनस को आप बाहर कर लीजिए और फाई फ्लक्स के जगह पे क्या दिया हुआ है, इतना दिया है, यानी इस फ्लक्स का डिफरेंशिएशन करना है टाइम के रेस्पेक्ट में। मैं डियर, आप लोग ऐसे सिचुएशन में आए हुए हैं जहां पे आप लोगों को सब कुछ पहले से पता है, डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन कोई नया चीज नहीं है आपके लिए। तो फ्लक्स का डिफरेंशिएशन टाइम के रेस्पेक्ट में कीजिए। तो बोला सर सिक्स टी स्क्वायर, ये दो आकर के क्या हो जाएगा, छः में मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो छः दूना बारह टी हो जाएगा। पावर एक डिफरेंशिएशन में कम हो जाता है, तो टी का पावर टू था अब वन हो जाएगा, माइनस का फाइव टी है तो क्या हो जाएगा, खाली फाइव हो जाएगा, टी यहां से हट जाएगा क्योंकि टी का डिफरेंशिएशन टी के रेस्पेक्ट में वन होता है तो हट जाएगा, और वन है तो वन तो कांस्टेंट है, उसका डिफरेंशिएशन जीरो हो गया। ठीक है माय डियर, तो ये हमें मिल गया, क्या मिल गया, ईएमएफ। लेकिन हमें कितना पे पूछ रहा है, बोला सर टाइम कितना होना चाहिए, पॉइंट टू फाइव सेकेंड। अच्छा एक बात बताइए, टाइम पॉइंट टू फाइव का मतलब क्या हुआ, एक चौथाई नहीं हुआ, बताइए पॉइंट टू फाइव का मतलब क्या है, एक बटा चार, एक चौथाई भाग है ये। तो बोला सर कोई दिक्कत थोड़े ना है, हमें ईएमएफ बतानी थी, तो ये रहा, माइनस से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये क्या हो जाएगा, माइनस का ट्वेल्व टी और ये प्लस का फाइव हो जाएगा, बाहर जो माइनस था उससे मल्टीप्लाई कर दिया। अब बोला सर ये किस पे बताना था विद्युत वाहक बल, हमें t is equal to point two five put कर दीजिए। तो यहाँ पे पुट कर देंगे माइनस का बारह और टी में टी के जगह पे पॉइंट टू फाइव, मैं वही बोल रहा हूँ पॉइंट टू फाइव का मतलब एक बटा चार, पॉइंट टू फाइव का मतलब एक बटा चार, और प्लस पाँच है, यहाँ पाँच लिख दिया, तो चार तिहाई बारह, तीन बार में कट गया, तो माइनस का तीन अब प्लस का पाँच, तो कितना है बोला सर दो मिला, कितना मिला दो, तो बराबर कितना मिल गया हमें दो वोल्ट मिल गया। तो विद्युत वाहक बल का मान कितना निकाल लिए दो वोल्ट, यहाँ पुट कर दीजिए विद्युत वाहक बल दो वोल्ट और रेजिस्टेंस का मान कितना दिया है दस ओम, तो दो में दस से भाग दीजिएगा तो क्या मिलेगा पॉइंट टू एम्पियर। कहाँ दे रखा है point two ampere my dear, ये रहा ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत आसान क्वेश्चन था, फैराडे का नियम लगाना था, फ्लक्स दे रखा था, फ्लक्स का डिफरेंशिएशन कीजिए, टाइम की वैल्यू पुट कीजिए, विद्युत वाहक बल यानी कि वोल्टेज मिल जाएगा दो वोल्ट, और दो वोल्ट में हम रेजिस्टेंस दस से डिवाइड करेंगे तो करंट मिल जाएगा पॉइंट टू एम्पियर। बढ़ते हैं एक और न्यूमेरिकल क्वेश्चन आज हम लोग कर लेते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग my dear, आज के लिए हम लोग अपने लास्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का जो आपका पहला ऑब्जेक्टिव क्लास है उसमें आज हम लोग आखिरी क्वेश्चन पे आ गए हैं। अगेन एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, क्या कहता है कि अ सोलेनॉइड हैविंग 500 टर्न, एक सोलेनॉइड है, एक परिनालिका है जिसके पास 500 फेरे हैं। कितने फेरे हैं टोटल, फेरे कितने हैं 500 हैं। एंड क्रॉस सेक्शनल एरिया, अनुप्रस्थ काट का जो क्षेत्रफल है वो कितना दे रखा है 10 मीटर स्क्वायर दे रखा है। और साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि उस सोलेनॉइड की उस परिनालिका की जो लंबाई है वो 10 मीटर है। यानी कि तीन चीजें हमको दे गई है, एक परिनालिका की लंबाई 10 मीटर, उस परिनालिका का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल वो भी कितना है 10 मीटर स्क्वायर है। कितने फेरे हैं टोटल, फेरे कितने हैं 500 हैं। तब आपसे पूछा जा रहा है कि उस परिनालिका का सेल्फ इंडक्टेंस स्वप्रेरकत्व का मान निकालें, लेकिन आपको ध्यान क्या रखना था कि पाई की वैल्यू कितनी रख देनी है तीन। आपको दे रखा है पहले से क्वेश्चन में कि आपको जब कैलकुलेशन करना है तो कैलकुलेशन को आसान करने के लिए पाई की वैल्यू तीन रखनी है, इस्तेमाल करना है। तो बोला सर ये कौन सी बड़ी बात हो गई, हमने तो ऑलरेडी फार्मूला पढ़ा हुआ है सेल्फ इंडक्टेंस का फार्मूला सोलेनॉइड के लिए पढ़ा हुआ है आप सभी ने। क्या होता है my dear formula, self inductance होता है सोलेनॉइड के लिए mu naught N square A into L, ये होता है mu naught N square A into L. लेकिन आपको इस फॉर्मूले में ध्यान के रखनी होती है कि जो एन है वो number of turn per unit length होता है, यूनिट लेंथ पे फेरों की संख्या होती है, पर आपको यूनिट लेंथ पे नहीं दिया है, आपको टोटल फेरा दे रखा है। तो बोला सर अगर कुल फेरा में अगर बदलना है इसको तो कुल फेरा में हम लोग यही फॉर्मूला क्या लिखते हैं, mu naught N square A by L. ये हमारा फॉर्मूला होता है कैपिटल एन के फॉर्म में। छोटा एन क्या है, नंबर ऑफ टर्न है पर यूनिट लेंथ, एकांक लंबाई पर फेरा है एन, और बड़ा वाला एन क्या है, टोटल फेरा है, कुल फेरा है। तो कुल फेरा हमें क्वेश्चन में दे रखा है तो हम किसको लगाएंगे, इस वाले फॉर्मूले को लगाना है, आंसर पा लेना है माय डियर। फटाफट से लगा दीजिए। म्यू नॉट का मान रखिए, सब की चीज को पता है, म्यू नॉट का मान फोर पाई इंटू टेन के पावर माइनस सेवन। म्यू नॉट का मान कितना होता है, फोर पाई टेन के power minus seven into N square. N का मान कितना दिया है, 500। बोला सर 500 का स्क्वायर का मतलब क्या हो जाएगा, 500 गुना 500 रख दिया। ए एरिया कितना दे रखा है, बोला सर 10 दे रखा है, ये रहा माय डियर 10 रख दिया। अपॉन में लेंथ, लंबाई, लंबाई कितनी दे रखी है, लंबाई लेंथ कितना दे रखा है, बोला 10 मीटर, इसकी लंबाई कितनी है 10 मीटर, तो रख दिया 10। आ गया आंसर हमारा माय डियर। कैसे आ जाएगा, फटाफट से कर लेंगे। इस 10 से ये 10 कैंसिल हो जाएगा, कट जाएगा। हालांकि मैं यहाँ आपको समझाने के लिए कट कर रहा हूँ, मैं जल्दी कभी कट करता नहीं हूँ, और आपको भी न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व कभी करना हो तो उसमें कटिंग वटिंग करके नहीं दीजिएगा पेपर के अंदर माय डियर, क्योंकि जो क्वेश्चन चेक करने वाला है उसे नहीं पता है कि आपने किस चीज़ को किससे काटा हुआ है, तो आपको कट करने की जरूरत नहीं होती है। तो 10 से 10 ये कट जाएगा। बोला बिल्कुल। आगे क्या करना है, स्क्वायर कीजिए, 5 का 5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 25 हो जाएगा माय डियर, और 25 का जब 4 में गुना करेंगे तो 100 हो जाएगा। 5 में 5 से कीजिएगा तो 25, और 25 का 4 से करेंगे तो 100, तो क्या हो जाएगा 100 इंटू ये पाई है तो पाई लिख दिया। अब इसका दो जीरो प्लस का, ये दो जीरो प्लस का, तो दो दो चार जीरो हो गया प्लस का, किसका हो गया चार जीरो प्लस का हो गया। और ये 7 गो है माइनस का पहले से है तो 7 माइनस का लगा दिया माय डियर। बोला बिल्कुल सर लगा देंगे। अब देखेंगे यहाँ दो जीरो और भी तो आ गया, ये पचास पच्चीस चौका सौ, तो दो जीरो और आ गया प्लस का, तो 4 प्लस का ये और 2 प्लस का ये, 6 प्लस का हो गया कि नहीं हो गया? बोला बिल्कुल सर हो गया। तो क्या हो जाएगा देखिए आप यहाँ पे, तो 6 प्लस का हो गया, ठीक है, तो 6 प्लस का अगर हो गया और 7 गो माइनस का है तो कैंसिल हो जाएगा 6 गो, पॉइंट हो एक गो पावर बचेगा इंटू पाई। तो हम लोग क्या लिखेंगे, पाई इंटू टेन का पावर माइनस वन, छह गो पावर था कैंसिल हो गया 6 से, एक बच गया। और पाई का मान कितना लेना है, बोला क्वेश्चन में सर दे दिया है कि पाई का मान 3 लेना है हमें, कितना लेना है 3, तो ये रहा 3 गुना 10 के पावर माइनस एक, और 3 गुना 10 के पावर माइनस एक का क्या मतलब है माय डियर सर, मतलब है 0.3। क्या मतलब है 0.3 मतलब है। कहां दे रखा है, ऑप्शन नंबर ए दे रखा है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट आंसर हो जाएगा। आया बात समझ में? तो ये था आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का पहला ऑब्जेक्टिव क्लास। आशा करता हूं कि आज जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको करवाए सभी शानदार जबरदस्त तरीके से आप सभी को समझ में आ गया होगा। वीडियो को शेयर कीजिए माय डियर, जितना हो सके उतना अपने फ्रेंड्स तक पहुंचाइए और सभी दोस्तों से अपने चैनल को सब्सक्राइब करवाइए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में माय डियर।